तो welcome है गाइस, नमस्कार है आप सभी का। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं history honours semester 4 core paper 9 के बारे में, और इसमें आपको पढ़ना है पूरा का पूरा अमेरिका का इतिहास, ठीक है। मतलब कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय विशेष रूप से अमेरिकी इतिहास, हिस्ट्री ऑफ अमेरिका या फिर वर्ल्ड जितने वार हुए थे अमेरिका से रिलेटेड, उन सभी को स्टडी करना होगा, उनके राष्ट्रपतियों के ऊपर स्टडी करना होगा। तो आइए देखते हैं इस पेपर में किस टाइप के आपके क्वेश्चन बनते हैं, और डेफिनेटली यहाँ से अगर आप क्वेश्चन करके जाते हैं तो आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि डायरेक्टली इस पेपर से होंगे, ठीक है, क्योंकि प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर बार। इस पेपर में बोला गया है कि किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दें, जिसमें से प्रश्न संख्या एक कंपलसरी है यानी कि अनिवार्य है, और क्वेश्चन नंबर वन आपका जो है दस ऑब्जेक्टिव है इसमें। तो आइए देखते हैं ऑब्जेक्टिव, और बाद में मैं बता भी दूंगा कहाँ कौन चीज़ पढ़ना है। सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है आपका कि कौन सा राष्ट्रपति कब बना, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि अमेरिकी, अ, अमेरिका स्पेन युद्ध जो हुआ था यह कब हुआ था? When did America Spain war held? तो दोस्तों अमेरिका और स्पेन इन दो दोनों देशों के बीच युद्ध हुआ था अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में, एटीन नाइन्टी एट एडी में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो इसमें पूछा गया है कि थियोडोर रूजवेल्ट कब अमेरिका के राष्ट्रपति बने? थियोडोर रूजवेल्ट कब अमेरिका के राष्ट्रपति बने? तो दोस्तों थियोडोर रूजवेल्ट जो है उन्नीस सौ एक ईस्वी में अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे। क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। तो इसमें पूछा गया है कि थियोडोर रूजवेल्ट किस वर्ष, थियोडोर, एक मिनट यार, थियोडोर रूजवेल्ट किस वर्ष राष्ट्रपति के बाद अगला राष्ट्रपति बने? मतलब कि इनसे पहले कौन राष्ट्रपति था? तो थियोडोर रूजवेल्ट किस राष्ट्रपति के बाद राष्ट्रपति बने थे? तो उनका नाम था विलियम मैकिनले, ठीक है, विलियम मैकिनले। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। तो इसमें पूछा गया था, क्वेश्चन आया था कि आर्थिक मंदी जब हुई थी अमेरिका में, एक मिनट यार आज ना थोड़ा स्क्रीन काम नहीं कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर में है कि आर्थिक मंदी की शुरुआत, आर्थिक मंदी की शुरुआत के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन थे? तो जिस वक्त विश्व में आर्थिक मंदी चल रही थी, विशेष रूप से अमेरिका में, उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? देखिए उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति थे हर्बर्ट हूवर या फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट या एराविन लिंकन या जेम्स ब्रूमन। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट। ठीक है, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट थे उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। तो इसमें पूछा गया है कि William Howard Taft, William Howard Taft America के जो राष्ट्रपति बने वो कब बने थे? तो वे अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे 1909 को। कब बने थे? 1909 को, विलियम हावर्ड टेफ्ट। आगे बढ़ते हैं next question, question number six की ओर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है एकदम खाली राष्ट्रपति कौन था, राष्ट्रपति कब बना? मैं बताया ना कि वही क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट करता है। वुड्रो विल्सन कब राष्ट्रपति बना? अब देखिए वुड्रो विल्सन जो राष्ट्रपति बना था वह कब बना था? 1913 में, 1913 में। ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर, सॉरी सेवन की ओर। सातवां क्वेश्चन पूछा गया था कि अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया, कब गिराया? तो दोस्तों जापान के हिरोशिमा और नागासाकी, पहले हिरोशिमा में गिराया 6 अगस्त 1945 को, ऑप्शन सी हो जाएगा 6 अगस्त 1945, और नागासाकी में गिराया 9 अगस्त 1945 को। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो इसमें पूछा गया था कि इसमें क्या पूछा गया है कि एफ डी रूजवेल्ट अमेरिका के राष्ट्रपति जो है कब बने? तो एफ डी रूजवेल्ट जो है अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे कब? तो ये 1933 ईस्वी को अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे। ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो इसमें पूछा गया है कि अमेरिका ने जापान के नागासाकी पर कब अणुबम गिराया? तो एटम बम दोस्तों अभी मैंने बताया हिरोशिमा पे 6 अगस्त और नागासाकी पे 9 अगस्त 1945। देखिए कंफ्यूज मत हो जाइएगा, 1944 मार, मार दीजिएगा, 1945 होगा। ठीक है, और जो बम का नाम था उसका भी नाम नोट कर लीजिए अगर आपके सामने कॉपी पेन है तो। पहले बम का नाम था लिटिल मैन, लिटिल मैन, और दूसरे बम का नाम था फैट मैन। ठीक है, सॉरी लिटिल बॉय और फैट मैन। हिरोशिमा में जो बम गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय, और दूसरा जो नागासाकी में बम गिराया गया उसका नाम था फैट मैन। ठीक है, little boy and fat man नाम के दो बम गिरा दिए थे। उसके बाद जापान शांत हो गया और सेकेंड वर्ल्ड वार भी अंत हो गया। क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था? जब सेकेंड वर्ल्ड वार हो रहा था, द्वितीय विश्व युद्ध, उस समय संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? तो उस समय जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे उनका नाम था हैरी Truman, Harry Truman, ठीक है। तो अमेरिका के बहुत सारे राष्ट्रपति हैं, भारत में तो अब हुए हैं, उनका तो बहुत पहले से राष्ट्रपति चलता आ रहा है। सबसे पहले राष्ट्रपति थे अमेरिका के जॉर्ज वाशिंगटन, ठीक है। तो बहुत सारे राष्ट्रपति हैं, सभी को एक बार देख लें। मैं तो कहूँगा इस पेपर में आपका दिमाग पूरी तरह से क्या बोलते हैं, मतलब दिमाग बहुत डिस्टर्ब करेगा जो भी है। पेपर सच बता रहा हूँ बहुत टफ रहने वाला है, लेकिन इजीली पार कर जाइएगा क्योंकि history है। वैसे अगर देखा जाए ना तो टफ है पेपर, क्योंकि अमेरिका का history पढ़ना है, लोग अपने देश का मालूम नहीं रखता है, अमेरिका का तो दूर जाए ना। क्वेश्चन है वन का भाग बी, इसमें पाँच अंकों वाले दो प्रश्नों के आंसर करने हैं और आंसर आपको करना है वन ट्वेंटी वर्ड्स में ट्वेंटी फाइव, मतलब कि एक सौ शब्दों से एक सौ पच्चीस शब्दों के बीच में लिख दें, काफ़ी अच्छा आंसर हो जाएगा आपका। पहला है कि आर्थिक मंदी के क्या परिणाम हुए थे, जब आर्थिक मंदी हो गया विश्व में, अमेरिका में स्पेशली, तो इसके क्या परिणाम हुए वो बताना है। या फिर एफ डी रूजवेल्ट के ऊपर आप छोटा सा नोट लिख सकते हैं, कौन था, राष्ट्रपति कब बना, कैसे बना, ठीक है। तीन नंबर है पेरिस शांति सम्मेलन के ऊपर से छोटा सा नोट लिख सकते हैं कि पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस क्या था। आगे बढ़ते हैं तो फोर नंबर में पूछा गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका की भूमिका, role of USA in second world war, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। तो इसमें पूछा गया क्वेश्चन नंबर टू में स्पेन अमेरिका युद्ध पर समीक्षा निबंध लिखें, समीक्षात्मक निबंध लिखें। Write a review essay on Spain America war, ठीक है। Question number two twenty marks का है, ये सभी अब ट्वेंटी मार्क्स वाले क्वेश्चन है। एंड इसका आंसर अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है तो पाँच सौ शब्दों में कर दें, नहीं तो चार सौ शब्दों में तो करना ही है, ठीक है। चार सौ से पाँच सौ शब्दों के बीच में करें, राइटिंग बैठा के लिखें तो अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं तो इसमें पूछा गया है कि विलियम हॉवर्ड टैफ्ट की उपलब्धियों की विवेचना करें। Describe the achievement of William Howard Taft. तो टैफ्ट की जगह लेफ्ट मत पढ़ दीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन है कि थियोडोर, थियोडोर रूजवेल्ट, एक मिनट यार, थियोडोर रूजवेल्ट की उपलब्धियों का वर्णन करें। यानी कि थियोडोर रूजवेल्ट सिंपल से जब भी उपलब्धि पूछे ना तो बताना है कि वे शासन में आके कौन-कौन से सुधार किए, कौन-कौन से काम किए, उन सभी कार्यों को बताना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इसमें पूछा गया कि पूंजीवादी संकट के कारणों एवं परिणामों पर प्रकाश डालें। Highlight the cause and effect of capitalism crisis, ठीक है। पूंजीवादी संकट के क्या कारण हुए, किन कारणों से हुआ और जब हो गया तो क्या-क्या परिणाम निकले इसके। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इसमें पूछा गया है कि न्यू डील नीति से आप क्या समझते हैं, वर्णन करें। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन नेक्स्ट में, तो इसमें है पूछा गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध में एफ डी रूजवेल्ट की भूमिका व उसके परिणामों की विवेचना करें। क्वेश्चन नंबर एट देख रहे हैं तो इसमें पूछा गया है कि वर्साय की संधि द्वितीय विश्व युद्ध के लिए उत्तरदायी थी, वर्णन करें। ठीक है, तो ये इस टाइप से क्वेश्चन आपके इस पेपर में आएंगे। इसका PDF का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और जितने भी क्वेश्चन हैं इन सभी को मैं कहूँगा कि एक बार ज़्यादा नहीं तो कम से कम पंद्रह लाइन दस दस लाइन करके लिख लीजिए, घर में तैयार कर लीजिए और जाइए एग्ज़ाम देने। बाकी मेरी ओर से बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्ज़ाम जाए आपका, एक भी क्वेश्चन ना छोड़ें, चाहे आप सकें या ना सकें, सबका आंसर करके आइएगा। और एक चीज़, पूरा का पूरा अमेरिका का इतिहास पढ़ लीजिए, ठीक है, विशेष रूप से सेकेंड वर्ल्ड वार के समय का, और उनके राष्ट्रपति कौन कब बना, एक दो थोड़ा याद कर लीजिए अगर हो पाएगा तो, क्योंकि मुश्किल है। और मैक्सिमम बच्चे जो हैं आप लोग गेस पेपर पढ़ के एग्ज़ाम देते होंगे, मुझे मालूम है यार, क्योंकि मैं भी जब क्वेश्चन कर रहा था तो गेस पेपर पढ़ के ही दिया करता था। चलिए कोई बात नहीं, जो भी है अच्छा हो, best of luck, thank you.